Hello everyone, welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ आप लोग स्वस्थ और अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो इस तरह से खट्टे दही अक्सर फ्रिज में रखे हुए रहते हैं, लगता है कि आठ दस दिन हो गया है, अब इसे नहीं खाना है, तो हम लोग अक्सर इसे फेंक देते हैं। तो इसको बिल्कुल नहीं फेंकें। इसको क्या करना है वो आज हम बताएंगे फ्रेंड्स। तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को ज़रूर देखिएगा, बहुत ही यूजफुल वीडियो है। तो इस तरह से जो गैस के बर्नर होते हैं ना, जो काला पड़ जाते हैं, जिद्दी मैल जमा हो जाता है, इसमें जो जाली है वो बंद हो जाते हैं। तो इस तरह के ये टिप्स को अपना के देखिएगा, बहुत ही यूजफुल टिप्स है। तो इसे खट्टे दही में आप डाल दें। इसे रात में डालें तो ज़्यादा अच्छा होगा। सात से आठ घंटे के लिए इसे दही में छोड़ दें। देखिए मैंने रात में ही डाला था, सुबह मैं इसको अब साफ़ करूँगी। तो इस तरह से अब दही से हम निकाल के इसमें टूथ ब्रश से इस तरह से अब हम साफ़ कर लेंगे। जो ख़राब ब्रश रहते हैं उससे अब साफ़ कर लेंगे। तो इस तरह से अच्छे से बाहर भीतर थोड़ा साफ़ करेंगे। थोड़ा तो टाइम लगेगा, पाँच दस मिनट इसको थोड़ा लगड़ेंगे तो ये अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। आप देख सकते हैं कितना कालापन इसमें से निकल रहा है। तो इसी तरह से यदि फ्रेंड्स आपके पास ज़्यादा खट्टा दही नहीं है तो इसमें आप विनेगर भी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा सा मैं भी विनेगर डाल देती हूँ ताकि और अच्छे से साफ़ हो जाए। आपके पास विनेगर नहीं है तो आप नींबू भी इसमें डाल सकते हैं। तो जितना खट्टा रहेगा उतना अच्छे से ये साफ़ हो जाएगा। और थोड़ा सा बर्तन धोने वाले से भी बार से भी थोड़ा सा इसको हम रगड़ देंगे तो इस तरह से जल्दी ही साफ़ हो जाएंगे। तो देख, अब मैं आपको दिखा रही हूँ कितने अच्छे से साफ़ हो गया है। इसमें जितना भी जाली बंद पड़ा था वो सारा खुल गया है और अच्छे से साफ भी हो गया है। अब इसे हम कपड़े से पोंछ के आपको दिखा रहे हैं। तो मैं यहाँ पर एक ही बर्नर साफ किया था, अब मैं आपको दिखा रही हूँ जो साफ नहीं किया है और जो साफ किया है उसमें आप फ़र्क देख सकते हैं। तो दोनों में बहुत ज़्यादा ही फ़र्क दिख रहा है फ्रेंड्स। तो इस तरह से आप भी इसे यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से दही का बेनिफिट्स आप उठा सकते हैं फ्रेंड्स। दही तो हम सभी खाते हैं, लेकिन इनके क्या बेनिफिट्स है वो भी आज हम जानेंगे। तो दही खाने से मोटापा भी घटता है फ्रेंड्स। इसे खाने का सही समय जानेंगे, लेकिन दही फ्रेश और ताज़ा होनी चाहिए। दही में काफ़ी सारा प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन और मिनरल जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होता है।
दही खाना फ़ायदेमंद है, लेकिन अगर इसे सही समय पर खाया जाए तो ज़्यादा फ़ायदा होता है। दही सुबह में आप खा सकते हैं या फिर दोपहर में, क्योंकि दोपहर में खाना हजम करने की शक्ति ज़्यादा रहती है। ऐसे में दही दूसरे भोजन को पचाने में भी मदद करता है। रात को दही बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए और जिसे सूजन है, शरीर में दर्द है तो भी दही नहीं खाना चाहिए। बुखार हो तब भी दही नहीं खाना चाहिए और दूध के साथ भी दही मिला के नहीं खाना चाहिए। लेकिन सेहत के लिए तो अच्छा होता ही है दही, साथ साथ त्वचा और बालों के लिए भी बहुत ही लाभकारी होता है। सर्दियों के मौसम में हम सभी धूप में भी बैठते हैं। धूप में ज़्यादा समय तक रहने से सनबर्न हो जाता है। दही का सनबर्न वाली जगह पर लगाने से आराम मिलता है और आपकी त्वचा का रंग भी साफ होगा। और दही में प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा होती है, इसके कारण आपके बालों को भी भरपूर पोषण देगी। बालों पर दही लगाने के बाद दो तीन घंटे के बाद शैम्पू फिर कर लें तो उससे आपके बाल सॉफ्ट और सुंदर दिखेगी और चमक भी आ जाएगी। बालों और त्वचा के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है दही। दही से कई सारे आप फेस पैक भी बना सकते हैं और इसका वीडियो मैं बना चुकी हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छी लगेगी तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और जो नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thank you, bye.